तो स्वागत है आप सभी का GyapanAcademy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग urdu_me_khat लिखना सीखने वाले हैं। 100% सटीक और सही तरीका मैं आप लोगों को urdu_me_khat लिखने का बताऊंगी, क्योंकि आप लोगों के एग्जाम में ख़त लिखना 5 नंबर का आता है, किसी भी मुद्दे पर और किसी के पास भी ख़त लिखने के लिए बोल सकता है, ठीक है ना। तो क्या है 100% सही तरीका, किस तरह से आप लोग ख़त लिखेंगे कि एक मार्क्स, एक नंबर भी नहीं कटेगा, फुल मार्क्स आप लोग को मिल जाएगा, वो एकदम 100% सही और सटीक तरीका बताने वाली हूँ। आज का ये वीडियो सबसे अलग और सबसे बेहतर होने वाला है। हालांकि इसके पहले भी मैं आप लोगों को ख़त लिखना बता चुकी हूँ, कैसे urdu_me_khat लिखा जाता है। पिछला वाला वीडियो भी देखकर आप लोग ख़त लिखना सीख सकते हैं। लेकिन आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि 2024 के एग्ज़ाम के लिए नया और लेटेस्ट तरीका बता दीजिए ख़त लिखने का। तो आप लोग के कमेंट के बेस पर ही ये मैं आज का वीडियो अपलोड की हूँ। और आज के इस वीडियो में एकदम 2024 का एकदम नया लेटेस्ट और धमाकेदार, एकदम ज़बरदस्त और 100% सही तरीका बताने वाली हूँ। एक मार्क्स भी नहीं कटेगा, फुल मार्क्स मिलेगा। 5 नंबर का पूछा जाता है आप लोग के एग्ज़ाम में ख़त लिखने का। 5 नंबर से 5 नंबर आप लोग को कहाँ से मिलता है ये मैं आप लोग को बता देना चाहती हूँ। सबसे पहले तो आप लोग जानते होंगे कि ख़त को हिंदी में कहा जाता है पत्र और इंग्लिश में कहते हैं लेटर, ठीक है ना, और उर्दू में ख़त कहा जाता है, या फिर आप लोग कह सकते हैं चिट्ठी भी कहीं कहीं कहा जाता है गांव देहात में। तो चिट्ठी बोलिए, पत्र बोलिए, ख़त बोलिए या फिर लेटर बोलिए, बात एक ही है। ख़त लिखने को कहते हैं खुतूत निगारी, ठीक है। लेटर लिखने को लेटर राइटिंग कहते हैं इंग्लिश में। उसी तरह हिंदी में पत्र लिखने को पत्र लेखन कहते हैं। उसी तरह उर्दू में ख़त लिखने को क्या कहते हैं, खुतूत निगारी कहते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग खुतूत निगारी सीखने वाले हैं। अब देखिए, जब आप लोग के एग्ज़ाम में पूछा जाता है ख़त लिखने के लिए, किसी के पास भी ख़त लिखने के लिए बोल सकता है और किसी भी मुद्दे पर। जैसे कि आप लोग के एग्ज़ाम में मान लीजिए क्वेश्चन पूछ दिया कि आप अपने वालिद के पास एक ख़त लिखिए जिसमें आप गर्मी की छुट्टी गुजारने के लिए अपने दोस्त के यहाँ जाना चाहते हैं, तो इसकी इजाज़त लीजिए अपने वालिद के पास ख़त लिखकर। या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि अपने बड़े भाई के यहाँ ख़त लिखिए, यानी कि अपने बड़े भाई के पास ख़त लिखिए जिसमें आप 500 रुपये की मांग कीजिए जेब खर्च के लिए, ठीक है। या फिर कंप्यूटर आप ख़रीदना चाहते हैं, इसके लिए पैसे मांगिए अपने वालिद साहब से ख़त लिखकर। या फिर आप अपने दोस्त के पास से ख़त ख़त लिखिए जिसमें आप साल सालगिरह में शिरकत नहीं कर पाए हैं, तो इसकी माफ़ी मांगिए ख़त लिखकर अपने दोस्त से। या फिर आप अपने इम्तिहान में अव्वल दर्जे से पास हुए, यानी कि फ़र्स्ट आए हैं, तो इसकी मुबारकबाद अपने दोस्त को दीजिए। किसी के पास भी बोल सकता है ख़त लिखने के लिए और किसी भी मुद्दे पर। और यही 5 नंबर का पूछा जाता है। अगर आप लोग अच्छे से लिख दिए तो 5 नंबर आप लोगों के मुट्ठी में। अब देखिए आप लोग को 5 नंबर कैसे मिलता है ये मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ। जो कॉपी चेक करने वाला होता है ना, वो आपके ख़त को देखता है और क्या-क्या चीज़ को देखकर 5 नंबर देता है, सुनिए ध्यान से। सबसे पहले तो जो कॉपी चेक करने वाला होता है आपके ख़त को देखता है कि आप लोग शहर और डेट वगैरह डाले हैं कि नहीं, तो यहाँ से आप लोग को एक नंबर मिल जाता है। उसके बाद से जिसके पास आप लोग ख़त लिखे हैं उसका नाम एहतराम से लिए हैं कि नहीं, तो यहाँ से आप लोग को एक नंबर, तो एक नंबर, एक नंबर, दो नंबर हो गया। उसके बाद से आप लोग सलाम और आदाब किए हैं कि नहीं, यहाँ से एक नंबर मिल जाता है, तो एक दो तीन, तीन नंबर हो गया। उसके बाद से एग्जामिनर देखता है कि आप लोग की स्टार्टिंग कैसी है, शुरुआत आप लोग कैसे किए हैं और जिस मुद्दे पर ख़त लिखने के लिए कहा गया है उस मुद्दे को आप लोग कितने बेहतरीन ढंग से लफ्ज़ों को सजा कर लिखे हैं। ये सारी चीज़ें जो है ना एग्जामिनर पढ़ के देखता है, देखता है कि आप लोग की स्टार्टिंग कैसी है, आप लोग मतलब जिस बात को मतलब लिखना है ख़त में उस बात को बेहतरीन ढंग से लिखे हैं कि नहीं। तो यहाँ से आप लोग को एक नंबर, तो चार नंबर हो गया ना, एक दो तीन और ये पूरा चार। और लास्ट में कॉपी चेक करने वाला देखता है कि आप लोग एंडिंग कैसे किए हैं, ख़त्म कैसे किए हैं, तो यहाँ से आप लोग को एक नंबर मिल जाता है, तो पाँच नंबर हो गया। तो बस यहीं पर आप लोग को ध्यान देना है कि स्टार्टिंग और एंडिंग कैसे करना है, कैसे शुरुआत करनी है ख़त की, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो आप लोग को खैर पता ही होगा कि ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो स्टार्टिंग से लेकर अंत तक देखिए और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिए ताकि सब कुछ क्लियर हो जाए और सब कुछ समझ में आ जाए, ठीक है ना। सबसे पहले तो आप लोग देख सकते हैं जो मैं बोर्ड पर एक ख़त लिखी हूँ, ये ख़त में मैं दो कलर के मार्कर से लिखी हूँ, एक ब्लैक और एक ब्लू, जाहिर है आप लोग देख सकते हैं। तो जो मैं ब्लैक कलर के मार्कर से जितने भी लफ्ज़ों को लिखी हूँ ना, जितने भी सेंटेंसेस को लिखी हूँ, वो हर ख़त में रहेगा। आप किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिखिए, आप अपने अम्मी, अब्बू, चचा, चाची, फूफा, फूफी, दोस्त, भाई, बहन, किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिख रहे हों, या फिर किसी भी मुद्दे पर क्यों ना ख़त लिख रहे हों, कंप्यूटर का पैसा मांगने के लिए, या फिर गर्मी की छुट्टी गुजारने के लिए अपने वालिद से इजाज़त लेना चाहते हैं, या फिर जेब खर्च के लिए पैसा मांगना चाहते हैं, या फिर अपनी तालीम और तरबियत का हाल बयान करना चाहते हैं, या फिर मतलब कि सालगिरह में शिरकत नहीं कर पाए हैं तो इसके लिए माफ़ी मांगने के लिए ख़त लिख रहे हैं, किसी भी मुद्दे पर क्यों ना आप लोग ख़त लिख रहे हों और किसी के पास भी क्यों ना ख़त लिख रहे हों, ये जो मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिख दी हूँ ये हर ख़त में रहेगा। जो मैं ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, ये टॉपिक चेंज होने पर चेंज होगा। सोचिए कितना आसान तरीका मैं आप लोगों को बता रही हूँ, ज़्यादा आप लोगों को मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसी बात पर स्टार्टिंग में तो आप लोग लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दें। चलिए अब मैं आप लोगों को समझाती हूँ एकदम स्टार्टिंग से कि ख़त लिखने की शुरुआत कैसे करनी है और कैसे लिखना है। देखिए मान लीजिए ये आप लोगों का पेज है, आप लोग जो कॉपी खोलते हैं नोटबुक, उसका पेज होता है ना, तो समझिए कि ये उसी तरह का पेज है। सबसे पहले आप लोग अपने पेज के दाएं तरफ चले जाइए, दाएं हाथ की तरफ यानी कि राइट हैंड साइड, ठीक है, दाएं हाथ की तरफ चले जाना है और सबसे पहले आप लोगों को लिखना है क्या, देखिए इम्तहानी मरकज़। क्योंकि आप लोग इम्तहान एग्ज़ाम दे रहे हैं ना, एग्ज़ाम हॉल में बैठकर ये ख़त लिख रहे हैं, तो इसी वजह से आप लोग को स्टार्टिंग में सबसे पहले लिखना है इम्तहानी मरकज़। जिस तरह मैं यहाँ पर लिखी हूँ ना, बिल्कुल हूबहू, कोई बदलाव नहीं, कोई चेंजेस नहीं, जिस तरह लिखी हूँ इसी तरह आप लोगों को लिखना है। अभी देखिए एक तरह से समझिए कि जो मैं ख़त लिखी हूँ, जो आप लोगों को बोर्ड पर लिखा हुआ दिख रहा है, ये एक डेमो है। आप लोग इस ख़त को जिस तरह मैं लिखी हूँ हूबहू अपने कॉपी पर, अपने नोटबुक पर उतार लीजिए, ताकि आप लोग को याद रहे। जिस तरह मैं यहाँ पर लिखी हूँ बिल्कुल हूबहू आप लोगों को उतारना है इम्तहानी मरकज़, और जस्ट एक लाइन नीचे चले आना है, जस्ट इसके नीचे चले आना है और शहर लिखना है। शहर लिखकर इस तरह डैश दे देना है और शहर का नाम नहीं लिखना है, याद रखिएगा शहर का नाम नहीं लिखना है। शहर के नाम की जगह अलिफ बे जीम डाल देना है। अब यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि पूछते हैं कि क्यों हम लोग शहर का नाम क्यों नहीं लिख सकते हैं। तो यहाँ पर ज़रा आप लोग मेरी बात को एकदम ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट को कन्फ्यूज़न होती है कि क्या करें, हम लोग शहर का नाम लिखें कि नहीं लिखें। तो देखिए ध्यान से सुनिए मेरी बात को, शहर का नाम आप लोग लिख सकते हैं अगर आप लोगों का मन है तो लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आप लोगों को रोकूंगी नहीं। लेकिन मेरी राय अगर आप लोग मानेंगे तो मैं आप सभी लोगों को यही राय दूंगी कि आप लोग शहर का नाम ना लिखें। शहर के नाम की जगह इस तरह मैं लिखी हूँ, जिस तरह अलिफ बे जीम, इसी तरह अलिफ बे जीम डाल दें, शहर का नाम ना लिखें। अब आप लोग कहेंगे कि क्यों आप बोल रही हैं कि शहर का नाम नहीं लिखने के लिए, हम लोग क्यों नहीं लिखे? तो इस वजह से क्योंकि अगर आप लोग शहर का नाम लिखते हैं तो हो सकता है चांसेस बढ़ जाता है नंबर कटने की, तो उससे अच्छा है कि आप लोग शहर का नाम लिखें, रिस्क ना लें। रिस्क लेने से अच्छा है कि आप लोग शहर का नाम लिखे ही मत, शहर का नाम की जगह अलिफ बे जीम डाल दे, हो गया बात ख़त्म। मतलब कि ये हंड्रेड परसेंट सही तरीका है लिखने का ख़त। अगर आप लोग एग्ज़ाम हॉल में बैठकर ख़त लिख रहे हैं तो शहर का नाम डालने की ज़रूरत ही क्या है, बस शहर लिखकर डैश दे दीजिए और शहर के नाम की जगह अलिफ बे जीम डाल दीजिए, फुल मार्क्स मिलेगा, एक परसेंट भी कटने की चांसेस तो है ही नहीं। लेकिन हाँ, ये हो सकता है कि अगर आप लोग शहर का नाम लिख देते हैं तब नंबर कटने की चांसेस बढ़ जाती है, ठीक है। तो आप लोग रिस्क ना लें, शहर के नाम की जगह अलिफ बे जीम डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके जस्ट नीचे आ जाना है आप लोग को, एक लाइन नीचे, और फिर आप लोग को डेट डालना है। जिस दिन आप लोग ख़त लिख रहे हैं उस दिन कौन सी तारीख है, तारीख यहाँ पर डेट डाल देना है। सत्ताईस बारह दो हज़ार तेईस में लिख दी हूँ, उसी दिन का डेट डाल दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप लोगों को एक नंबर मिल गया। उसके बाद से आप लोगों को जस्ट एक लाइन नीचे चले आना है और इतना स्पेस छोड़कर, जितना स्पेस मैं छोड़ी हूँ ना, इतना स्पेस छोड़कर यहाँ पर आप लोगों को जिसके पास आप लोग ख़त लिख रहे हैं ना, उसका नाम एहतराम से लेना है। जैसे कि ये ख़त लिखा गया है बड़े भाई के पास, अपने बड़े भाई के पास एक ख़त लिखिए जिसमें पाँच सौ रुपये की मांग की गई हो जेब खर्च के लिए, तो उसी मुद्दे के ऊपर ये मैं ख़त लिखी हूँ, यानी कि बड़े भाई के पास ये ख़त लिखा गया है। तो देखिए कितने एहतराम से नाम ली हूँ, प्यारे भाईजान, इसमें रिस्पेक्ट भी झलक रहा है और मोहब्बत भी झलक रही है, प्यारे भाईजान। और ये एक्सक्लेमेशन मार्क देना ज़रूरी होता है, ये एक्सक्लेमेशन मार्क ज़रूर दीजिएगा। तो देख सकते हैं आप लोग कितने एहतराम से यहाँ पर नाम लिखा गया है। इसी तरह से आप लोग को भी लिखना है, जिसके पास आप लोग ख़त लिख रहे हैं उसका नाम एहतराम से लीजिए। अब मान लीजिए कि आप लोग अपने वालिद के पास ख़त लिखने लिखने वाले हैं, मतलब मान लीजिए आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ दिया कि आप अपने वालिद के पास ख़त लिखिए जिसमें पाँच सौ रुपये की मांग की गई हो, या फिर आप अपने दोस्त के यहाँ छुट्टी गुजारने के लिए जाना चाहते हैं, गर्मी की छुट्टी गुजारने के लिए, तो इजाज़त लीजिए अपने वालिद के पास ख़त लिखकर। तो मान लीजिए अगर आप लोगों को अपने वालिद के पास ख़त लिखना है तो अब यहाँ पर क्या लिखेंगे, प्यारे भाईजान तो लिखेंगे नहीं, क्योंकि अब आप लोग वालिद के मतलब अपने पिताजी के पास ख़त लिख रहे हैं, तो यहाँ पर आप लोग किस तरह से नाम लेंगे, किस तरह एहतराम से नाम लेंगे, वो भी मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। देखिए, अगर आप लोग वालिद के पास ख़त लिख रहे हैं तो आप लोगों को लिखना है मोहतरम अब्बा जान, और ये एक्सक्लामेशन मार्क ज़रूरी है देना। ये प्यारे भाईजान हट जाएगा और यहाँ पर आप लोग को लिखना है यही चीज़, मोहतरम अब्बा जान, क्योंकि अभी आप लोग अब्बा जान यानी कि अपने वालिद के पास ख़त लिख रहे हैं, ठीक है। अब मान लीजिए आप लोग वालिद के पास नहीं लिख रहे हैं, अपने वालिदा के पास यानी कि माँ के पास लिख रहे हैं, तो अगर आप लोग अपनी माँ के पास लिखते हैं ख़त तो यहाँ पर जो आप लोग एहतराम से नाम लेंगे, कैसे लेंगे, मोहतरमा अम्मी जान। देखिए वालिद मोहतरम अब्बा जान, और वालिदा अगर है, वालिदा के पास ख़त लिख रहे हैं तो मोहतरमा अम्मी जान यहाँ पर आप लोगों को लिखना है, स्टार्टिंग करना है, ठीक है। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि मेल के लिए मोहतरम यूज़ किया जाता है और फीमेल स्त्री के लिए मोहतरमा यूज़ किया जाता है, इसी वजह से वालिद के लिए मोहतरम अब्बा जान और वालिदा के लिए मोहतरमा अम्मी जान, ठीक है। अब मान लीजिए क्वेश्चन पूछ दिया कि आप अपने चचा के पास एक ख़त लिखिए, तो बस स्टार्टिंग इसी तरह रखना है, मोहतरम रखना है, बस अब्बा जान हटाकर चचा जान लगा दीजिए, मोहतरम चचा जान, और ये एक्सक्लामेशन मार्क ज़रूर रखिएगा। मान लीजिए फूफा जान के पास बोल दिया, फूफा जान के पास ख़त लिखिए, तो मोहतरम तो रहेगा, बस ये अब्बा जान हटाकर फूफा जान लगा दीजिए, मोहतरम फूफा जान, चचा जान, अब्बा जान, जिसके पास मामू जान, जिसके पास भी लिखना है, बस ये मोहतरम लगाइएगा स्टार्टिंग में, क्योंकि रिस्पेक्ट भी तो दिखाना है ना। उसके बाद से मान लीजिए बोल दिया कि आप अपने चाची जान के पास ख़त लिखिए, तो ये जो मोहतरमा है ना, मोहतरमा अम्मी जान, अम्मी जान को हटा दीजिए, मोहतरमा रहने दीजिए, मोहतरमा चची जान लगा दीजिए। मान लीजिए बोल दिया फूफी जान के पास ख़त लिखिए, तो मोहतरमा फूफी जान लगा दीजिए। मतलब स्टार्टिंग में ये मोहतरमा ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि रिस्पेक्ट, एहतराम से नाम लेना है। तो वही चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ। ये बड़े भाई के पास ख़त लिखा गया है, इसी वजह से मैं यहाँ पर लिख दी हूँ प्यारे भाईजान। अब मान लीजिए आप लोग अपने दोस्त के पास ख़त लिख रहे हैं तो कैसे लिखेंगे, यहाँ पर आप लोग क्या लिखेंगे, आप लोग लिखेंगे मेरे प्यारे दोस्त, या फिर सिर्फ प्यारे दोस्त भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये लास्ट में एक्सक्लेमेशन मार्क ज़रूर लगाइएगा, ये चीज़ ध्यान में रखना है आप लोगों को। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया। जिसके पास भी ख़त लिखिए, चाचा चाची फूफा फूफी, ठीक है, मामा मामी, बस एहतराम से नाम लेना है, मोहतरम या फिर मोहतरमा लगा देना है। फूफी के पास लिख रहे हैं तो मोहतरमा फूफी जान, फूफा के पास लिख रहे हैं तो मोहतरम फूफा जान, चाची के पास लिख रहे हैं तो मोहतरमा चाची जान, और चाचा के पास लिख रहे हैं तो मोहतरम चाचा जान, अब्बा के पास लिख रहे हैं तो मोहतरम अब्बा जान, अम्मी के पास लिख रहे हैं तो मोहतरमा अम्मी जान, दोस्त के पास लिख रहे हैं तो मेरे प्यारे दोस्त या फिर प्यारे दोस्त एक्सक्लेमेशन मार्क, बड़े भाई के पास लिख रहे हैं तो प्यारे भाई जान, ठीक है, बहन के पास लिख रहे हैं तो प्यारी बहन, ठीक है। इस तरह आप लोग स्टार्टिंग में लिख सकते हैं, एक्सक्लेमेशन मार्क देना ज़रूरी है, ठीक है, एक्सक्लेमेशन मार्क ज़रूर दीजिएगा, ये चीज़ आप लोगों को भूलना नहीं है। उसके बाद से ठीक इसके एक लाइन नीचे चले आना है और आप लोगों को लिखना है सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम, क्योंकि सलाम व आदाब करना ज़रूरी होता है। तो अस्सलाम वालेकुम जिस तरह मैं लिखी हूँ इसी तरह से आप लोगों को अस्सलाम वालेकुम लिखना है और ये एक्सक्लेमेशन मार्क देना है। इसको देख लीजिए ध्यान से और लिख लीजिए, कॉपी में लिखना है आप लोगों को इसको। जिस तरह मैं ख़त लिखी हूँ ना बिल्कुल हूबहू आप लोग को कॉपी में उतार लेना है। अस्सलाम वालेकुम बिल्कुल इसी तरह से लिखना है और एक्सक्लेमेशन मार्क इसी तरह से होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद से आप लोग को ख़त लिखने की शुरुआत करनी है। स्टार्टिंग आप लोग का कैसा होना चाहिए, देखिए ये ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, उम्मीद है उम्मीद है कि आप सभी लोग बखैर वाफ़ियत होंगे, मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल करम से ठीक हूँ। ये स्टार्टिंग में मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ, यानी कि ये जो जुमला है ये हर हर ख़त में रहेगा। आप किसी के पास क्यों ना ख़त लिखिए, आप अपने अब्बू के पास लिखिए, अम्मी के पास लिखिए, चचा के पास लिखिए, चाची के पास लिखिए, फूफा के पास लिखिए, फूफी के पास लिखिए, बड़े भाई के पास लिखिए, छोटे भाई के पास लिखिए, बहन के पास लिखिए, दोस्त के पास लिखिए, किसी के पास भी लिखिए और किसी भी मुद्दे पर लिखिए। गर्मी की छुट्टी गुजारने के लिए इजाज़त लेना है या फिर पैसे मांगने हैं, जिस भी चीज़ के लिए आप लोगों को किसी भी मुद्दे पर लिखिए या फिर किसी के पास भी लिखिए। बस ये स्टार्टिंग में जो लिखी हूँ ना ब्लैक कलर के मार्कर से, ये हर ख़त में ज़रूर लिखना है आप लोगों को, हर ख़त में रहेगा, ये हर ख़त में लिखना है आप लोगों को, ठीक है ना। स्टार्टिंग में ये ज़रूर रखिएगा। बहुत ही अच्छे सेंटेंस को चूज़ करके मैं यहाँ पर लिखी हूँ। जब एक जो कॉपी चेक करने वाला है ना वो पढ़ेगा ना खुश होकर, एकदम पाँच नंबर पक्का है कि देना ही देना है आप लोग, कोई इसमें शक नहीं है। उम्मीद है कि आप सभी लोग बखैर वाफ़ियत होंगे, मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल करम से ठीक हूँ। ये स्टार्टिंग में रखना है, चाहे आप किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिख रहे हो, हर ख़त में रहेगा। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। उसके बाद से ये जो मैं ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, ये टॉपिक चेंज होने पर चेंज होगा। ये जो ख़त लिखा गया है ये बड़े भाई के पास लिखा गया है जेब खर्च के लिए पाँच सौ रुपये की मांग करने के लिए, ये बड़े भाई के पास ख़त लिखा गया है। तो मुद्दा क्या है, पाँच सौ रुपये की मांग करना जेब खर्च के लिए। आपका मुद्दा कोई और हो सकता है, एग्ज़ाम में कुछ और पूछ सकता है। आप अपने वालिद के पास ख़त लिखिए या फिर अपने बड़े भाई के पास ही ख़त लिखिए, कंप्यूटर की मांग कीजिए, या फिर आप अपने दोस्त के यहाँ जाना चाहते हैं तो उसकी इजाज़त लीजिए, या फिर आप इम्तहान में अव्वल दर्जे से पास हो गए हैं तो इसकी मुबारकबाद दीजिए अपने बड़े भाई को। आपका मुद्दा कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो कुछ भी लिखना है ना, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने अच्छे से लफ्ज़ों को सजा कर लिख पा रहे हैं, ठीक है ना। जैसे कि ये ख़त लिखा गया है कि कहाँ पर बड़े भाई के पास ख़त लिखा गया है, किस चीज़ क्या मुद्दा है, मुद्दा ये है कि जेब खर्च के लिए पाँच सौ रुपये की मांग करना है। तो देखिए मैं कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिखी हूँ और कितने अच्छे तरीके से अपने बड़े भाई से पाँच सौ रुपये की मांग की हूँ जेब खर्च के लिए। ज़रा ध्यान से सुनिएगा, मैं पढ़ रही हूँ। ज़रूरी अर्ज़ यह है कि, मतलब स्टार्टिंग तो इसी तरह रहेगा, उम्मीद है कि आप सभी लोग बखैर वाफ़ियत होंगे, मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल करम से ठीक हूँ। मतलब कि उम्मीद है कि आप और सभी लोग, परिवार के सभी लोग अल्लाह के फ़ज़ल करम से ठीक होंगे और मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल करम से ठीक हूँ। ज़रूरी अर्ज़ यह है कि मेरी पढ़ाई अच्छी चल रही है और मैं भी ध्यान देकर अपनी पढ़ाई में मसरूफ़ हूँ। घर से आते वक्त आप किसी काम से बाहर गए हुए थे, मुलाकात ना हो सकी, इसका बड़ा अफसोस रहा कि आपकी दुआ ना ले सकी। मतलब आपसे मुलाकात नहीं हो सकी जाते वक्त और इसका मुझे बड़ा अफसोस रहा कि मैं आपकी दुआ ना ले सकी, ठीक है। घर से आते वक्त भाभी जान ने मुझे दो सौ रुपये जेब खर्च के लिए दिए थे। उस वक्त उनके पास इतनी ही रकम थी, मतलब उस वक्त उनके पास इतने ही पैसे थे।
इसलिए आपसे गुजारिश है कि अगर आप मुनासिब समझें तो पाँच सौ रुपये जेब खर्च के लिए भेजने की ज़हमत फरमाएँ, ताकि मैं अपनी छोटी छोटी ज़रूरतों को पूरा कर सकूँ। देखिए कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिख दी हूँ मैं। ठीक है, मुद्दा क्या था? पाँच सौ रुपये की मांग करना जेब खर्च के लिए। अब आप किस तरह से, कितने अच्छे तरीके से पाँच सौ रुपये की मांग कर पा रहे हैं अपने बड़े भाईजान से, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मतलब यहाँ पर जो भी आप लोग बात कहना चाहते हैं, आप लोग कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिख पा रहे हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं आप लोगों से कहूँगी कि मुद्दा कोई भी हो, लफ्ज़ों को सजा कर एकदम अच्छे तरीके से बेहतरीन ढंग से लिखिएगा, जैसे कि मैं यहाँ पर लिखी हूँ। आप लोग देख सकते हैं, एक बार फिर से मैं पढ़ देना चाहती हूँ। उम्मीद है कि आप सभी लोग बखैर आफ़ियत होंगे। मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल करम से ठीक हूँ। ज़रूरी अर्ज़ यह है कि मेरी पढ़ाई अच्छी चल रही है और मैं मैं भी ध्यान देकर अपनी पढ़ाई में मसरूफ़ हूँ। घर से आते वक्त आप किसी काम से बाहर गए थे, मुलाकात तो ना हो सकी, इसका बड़ा अफसोस है मुझे कि मैं आपकी दुआ ना ले सकी। घर से आते वक्त भाभी जान ने मुझे दो सौ रुपये जेब खर्च के लिए दिए थे, उस वक्त उनके पास इतनी ही रकम थी। इसलिए आपसे गुजारिश है कि अगर आप मुनासिब समझें तो पाँच सौ रुपये जेब खर्च के लिए भेजने की ज़हमत फरमाएँ, ताकि मैं अपनी छोटी छोटी ज़रूरतों को पूरा कर सकूँ। सोचिए कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर और पाँच सौ रुपये की मांग भी कर दी हूँ मैं बड़े भाई से। तो इसी तरह से आप लोगों को भी लिखना है, लफ्ज़ों को सजाकर, मुद्दा कुछ भी हो लफ्ज़ों को सजाकर बेहतरीन ढंग से लिखिएगा। उसके बाद से लास्ट में ये जो मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ, ये भी हर ख़त में रहेगा, चाहे आप किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिख रहे हो या फिर किसी भी मुद्दे पर क्यों ना लिख रहे हो, ये ब्लैक कलर के मार्कर से जो इतना लंबा सेंटेंस लिखी हूँ ये हर ख़त में रहेगा। क्या है, लास्ट में आप लोगों को यही चीज़ लिखना है कि घर वालों के सभी लोगों को मेरा सलाम और बच्चों को दुआएं खैर। तो ये आखिर में कहना ज़रूरी होता है, तो ये हर ख़त में रहेगा कि घर वालों के सभी लोगों को मेरा सलाम कह दीजिएगा और बच्चों को दुआएं खैर है, यानी कि बच्चों को मेरी तरफ से ढेर सारी दुआएं और बड़े लोगों को, मतलब जितने भी मुझसे बड़े लोग हैं घर वाले, सभी लोगों को मेरा सलाम और बच्चों को दुआएं खैर। तो ये आखिर में हर ख़त में रहेगा, ठीक है, हर ख़त में लिखना है। उसके बाद से तो यहाँ पर तो सारी बात ख़त्म हो गई। अब लास्ट में यहाँ पर आप लोगों को पेज के बाएं तरफ चले आना है, बाएं तरफ, और आप जिसके पास ख़त लिखे हैं उसके आप क्या लगते हैं लिख देना है। जैसे कि मैं बड़े भाई के पास ख़त लिख रही हूँ ना, बड़े भाई के पास ये ख़त लिखा गया है, तो बड़े भाई की मैं क्या हूँ, छोटी बहन हूँ, तो यहाँ पर लिख दी हूँ मैं आपकी छोटी बहन। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या लिखना है, आप लोगों को लिखना है कि जिसके पास आप लोग ख़त लिखे हैं ना उसके आप क्या लगते हैं। मैं बड़े भाई की छोटी बहन लगती हूँ ना, तो इसी वजह से मैं लिख दी हूँ आपकी छोटी बहन। मान लीजिए आप अपने वालिद के पास यहाँ पर ख़त लिखे होते हैं, मोहतरम अब्बा जान, यानी कि अब्बा जान, अब्बा जान के पास ये ख़त लिखा गया है, तो अब्बा जान के आप क्या लगते हैं, वही चीज़ आप लोगों को यहाँ पर लिख देना है। मतलब कि आप जिसके पास ख़त लिखे हैं उसके क्या लगते हैं वो यहाँ पर लिखना है। आप अब्बा जान के या तो बेटे लगते होंगे, अगर बेटे लगते हैं तो लिख दीजिए यहाँ पर आपका प्यारा बेटा या फिर आपका फर्मा बरदार बेटा। अगर आप लोग बेटी हैं तो आप लोग लिख दीजिए लास्ट में आपकी प्यारी बेटी, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग को करना है। अगर आप लोग मोहतरमा अम्मी जान के पास ख़त लिखे, यानी कि आप लोग अपने वालिदा के पास ख़त लिखे हैं, तो यहाँ पर रहेगा मोहतरमा अम्मी जान, और अम्मी जान के आप लोग क्या लगते हैं, बेटे लगते हैं, तो आपका फर्मा बरदार बेटा लिख दीजिए या फिर आपका प्यारा बेटा लिख दीजिए। या अगर आप लोग बेटी हैं, अपनी अम्मी की बेटी लगती हैं आप, तो आप लोग दीजिए आपकी प्यारी बेटी, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप लोगों को I hope समझ में आ गया होगा कि जिसके पास आप लोग ख़त लिख रहे हैं उसके क्या लगते हैं यहाँ पर लिखना होता है। बड़े भाई के पास ये ख़त लिखा गया है तो बड़े भाई की मैं छोटी बहन हूँ, इसी वजह से मैं लिख दी हूँ आपकी छोटी बहन। और जस्ट नीचे यहाँ पर नाम लिखना रहता है, लेकिन आप लोग नाम नहीं लिखिएगा, अलिफ बे जीम डाल दीजिएगा। वही बात मैं फिर से दोहराना चाहती हूँ कि अगर आप लोग नाम ना लिखकर अलिफ बे जीम डालते हैं तो आप लोग को फुल मार्क्स मिल जाएगा, लेकिन अगर आप लोग नाम लिख देते हैं तो यहाँ पर नंबर कटने की चांसेस बढ़ जाती है। तो आप लोग क्यों रिस्क लें, आप लोग रिस्क मत लीजिए। आप चाहे तो नाम लिख सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी के ऊपर है, लेकिन अगर आप लोग यहाँ पर नाम लिखते हैं तो हो सकता है कि आप लोगों के नंबर कट जाए। तो क्या ज़रूरी है रिस्क लेना, उससे अच्छा नाम लिखिए ही मत, रिस्क ही मत लीजिए, डायरेक्ट आप लोगों को फुल मार्क्स मिल जाएगा। यहाँ पर नाम ना लिखकर अलिफ बेजीम डाल दीजिए। बस एग्ज़ाम में जो कॉपी चेक करने वाला है ना उसको दिखा दीजिए कि हाँ आप लोगों को ख़त लिखने आता है। बस जो कॉपी चेक करने वाला है ना वो देखता है कि आप लोग को ख़त लिखने आता है कि नहीं, बस ये चीज़ आप लोगों को दिखा देना है। यहाँ पर नाम नहीं लिखना, अलिफ बेजीम डाल देना है, बस बात ख़त्म हो गया। यहाँ पर ख़त का दी एंड हो गया, ठीक है। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि ख़त की स्टार्टिंग कैसे करनी है और एंडिंग कैसे करना है, कैसे लिखना है लफ्ज़ों को सजाकर। खुतूत निगारी I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगर आप लोग इस तरह से ख़त लिखते हैं तो मैं पूरे विश्वास के साथ, पूरे गारंटी देकर मैं कह रही हूँ, गारंटी ठोक कर कह रही हूँ कि आप लोगों का पाँच नंबर आप लोगों के मुट्ठी में है, एक नंबर भी नहीं कटेगा, फुल मार्क्स मिलेगा, पाँच का पाँच नंबर मिलने वाला है आप लोगों को। बस जिस तरह से मैं बताई हूँ इसी तरह से आप लोगों को ख़त लिखना है। इसको कॉपी पर उतार लीजिए। अगर इस तरह से, इसी तरीके से अगर आप लोग ख़त लिखते हैं ना तो आप लोग को फुल मार्क्स मिल जाने वाला है, यानी कि पाँच में पाँच नंबर मिल जाने वाला है, ठीक है। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। एक बार मैं एक मिनट में रिवाइज़ करना चाहती हूँ ताकि आप लोग को फिर से अच्छे तरीके से समझ में आए। एक मिनट में हम लोग रिवाइज़ करेंगे। देखिए, सबसे पहले आप लोग को पेज के दाएं तरफ चले जाना है, इम्तहानी मरकज़ लिखना है, शहर लिखकर डैश देना है, लेकिन शहर का नाम नहीं लिखना है, अलिफ बेजीम डाल देना है और डेट यहाँ पर लिख देना है। यहाँ से एक नंबर मिल जाएगा। उसके बाद जिसके पास आप लोग ख़त लिख रहे हैं उसका नाम एहतराम से लेना है। बड़े भाई के पास ये ख़त लिखा गया है तो प्यारे भाई जान लिख दी हूँ मैं। अगर आप लोग अब्बा जान के पास ख़त लिख रहे हैं, वालिद साहब के पास, तो मोहतरम अब्बा जान, अम्मी के पास लिख रहे हैं तो मोहतरमा अम्मी जान। यहाँ पर आप लोग को नाम एहतराम से लेना है। उसके बाद से सलाम करना है, सलाम आदाब यहाँ पर जिस तरह से लिखा गया है अस्सलाम वालेकुम, उसी तरह से आप लोग को लिखना है। उसके बाद से स्टार्टिंग करना है ख़त लिखने की, तो स्टार्टिंग में आप लोग को ये ज़रूर लिखना है कि उम्मीद है कि आप सभी लोग बखैर आफ़ियत होंगे, मैं भी अल्लाह के फज़ल करम से ठीक हूँ। ये लंबा चौड़ा लिख देना है। उसके बाद से ये जो ब्लू कलर के मार्कर से मैं लिखी हूँ, ये टॉपिक चेंज होने पर चेंज होता रहेगा। जिस तरह से मैं लफ्ज़ों को सजा कर लिखी हूँ इसी तरह से आप लोगों को भी लफ्ज़ों को सजा कर लिखना है। आपका मुद्दा कुछ और हो सकता है, किसी और टॉपिक पर ख़त लिखने के लिए बोल सकता है, जिस भी टॉपिक पर दे ख़त लिखने के लिए। आप लोग बस ये चीज़ ध्यान में रखिएगा कि सिंपल लफ्ज़ों का यूज़ करना है और लफ्ज़ों को सजा कर लिखना है, अपने बात को बेहतरीन ढंग से कह देना है लफ्ज़ों को सजा कर। बस आप लोग आसानी से यहाँ पर अपने लफ्ज़ों में लिख सकते हैं। उसके बाद से आखिर में चले आना है, घर वालों के सभी लोगों को मेरा सलाम और दुआएं, बच्चों को दुआएं खैर, ये लिख देना है आप लोगों को लास्ट में। ये भी हर ख़त में रहेगा, इसको भी हर ख़त में रखना है, चाहे आप किसी के पास भी ख़त क्यों ना लिख रहे हो। और फिर उसके बाद से आप लोगों को पेज के बाएँ तरफ चले आना है, जिसके पास आप लोग ख़त लिखे उसके आप लोग क्या लगते हैं लिख देना है, और बस नाम नहीं लिखना है, अलिफ बे जीम डाल देना है और यहाँ पर एंड हो गया। ठीक है, तो आई होप आप लोगों को रिवाइज भी हो गया और समझ में भी आ गया होगा कि ख़त कैसे लिखना है। चलिए, तो आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। और समझ में आया जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई और वीडियो अच्छा लगा तो फटाफट लाइक कर दीजिए। अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए तो लाइक तो बनता है, और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों को पता चले कि ख़त लिखने का हंड्रेड परसेंट सही तरीका क्या होता है। जितना ज़्यादा हो सके शेयर करके बता दे। और हाँ, आप लोग थोड़ा सा इंतज़ार कर ले, बहुत जल्द एप्लीकेशन यानी कि दरख्वास्त लिखने का भी तरीका मैं आप लोगों को बताऊंगी 2024 के एग्ज़ाम के लिए। 2024 के एग्ज़ाम के लिए न्यू और लेटेस्ट तरीका दरख्वास्त यानी कि एप्लीकेशन लिखने का उर्दू में बहुत जल्द वीडियो अपलोड होगा, आप लोग थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए। और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके लाइक शेयर करके मोटिवेशन बढ़ाइए ताकि हम लोग आगे इसी तरह निरंतर क्लास लेते रहें। ठीक है ना। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अब मात्र दो तीन और टॉपिक बचा हुआ है उर्दू ग्रामर में, जो कि मैं बहुत जल्द आप लोगों को कंप्लीट करा देने वाली हूँ। एक तो एप्लीकेशन यानी कि उर्दू में दरख्वास्त लिखने वाली बात हो गई, और उसके बाद से मजमून भी लिखना आप लोगों को बताना है। मजमून यानी कि ए से निबंध उर्दू में कैसे लिखा जाता है, जो कि वो भी पाँच नंबर का आप लोग के एग्जाम में पूछा जाता है। तो उसका भी तरीका मैं आप लोगों को एकदम सिंपल एकदम आसान तरीका बता दूँगी, आप लोग टेंशन फ्री रहें। ठीक है, उसके बाद से मैं देख लूँगी कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आप लोगों के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो मैं आप लोगों को पढ़ा दूँगी। और उसके बाद से रही बात कि एग्ज़ाम में उर्दू के पेपर को कैसे लिखा जाता है, उर्दू पेपर को कैसे लिखें, लिखने का तरीका क्या होता है, किस तरह से लिखें, ठीक है, ये आप लोग को बता दिया जाएगा आप लोग के एग्ज़ाम से पहले। तो बस आप लोग टेंशन ना लें उर्दू में, जब तक मैं हूँ आप लोग को एक परसेंट भी टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। जब तक हम हैं तो फिर क्या गम है। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।